हेलो फ्रेंड, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Bsc botany में स्वागत है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है gymnosperm. तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो जो वर्ड है gymnosperm, इसको सबसे पहले थियोफ्रेटस ने यूज किया था 300 बीसी पहले। ये एक ग्रीन बॉटनिस्ट थे। Gymnosperm जो है डिराइव्ड है ग्रीक वर्ड जिम्नोस और स्पर्मा से। जिम्नोस का मतलब होता है नेकेड, स्पर्मा का मतलब होता है सीड, यानी कि ऐसे प्लांट जहाँ पे हमें नेकेड सीड देखने को मिलेंगे उसको gymnosperm कहते हैं। Gymnosperm जो होता है एक स्मॉल ग्रुप ऑफ प्लांट है। तो यहाँ पे नॉर्मली सेवेंटी जेनेरा और सेवन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव स्पीसीज देखे गए हैं। जो gymnosperm है वो एंजियोस्पर्म की तरह है, वहाँ पे जो फ्लावरिंग और सीडेड प्लांट है, बट इसमें होता है क्या, थोड़ा सा डिफरेंस होता है। यहाँ पे एब्सेंस ऑफ ओवरी होता है इन फ्लावर्स में। तो जो gymnosperm होता है हम इसे कह सकते हैं जो ओवरी होता है वो फ्रीली एक्सपोज्ड होता है बिफोर फर्टिलाइजेशन, इसीलिए इसको फेनेरोगाइमस विदाउट ओवरी के नाम से भी gymnosperm को जाना जाता है। अगर हम इसके General Characters की बात करें तो जो gymnosperm होता है वो प्रीडोमिनेंटली वुडी होते हैं, एवरग्रीन होते हैं, पेरेनियल्स होते हैं और स्पोरोफाइट होते हैं। कुछ ऐसे भी मेंबर होते हैं gymnosperm के जो कि क्लाइंबर होते हैं। ये प्रोसेस करते हैं एक वेल डेवलप्ड टैप रूट्स को, जो कि प्रोवाइड करता है एक बेटर एंचर और ए, और फैसिलिटेट करता है एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर में भी ये हेल्प करता है। यहाँ पे बोथ टाइप्स के लीव्स देखने को मिलते हैं, माइक्रोफाइलस और मेगाफाइलस। तो माइक्रो में यानी कि स्मॉल लीव्स होंगे, मेगा यानी कि लार्ज लीव्स पाए जाएंगे। अगर हम इसके एनाटॉमी की बात करें तो इसका जो रूट होता है वो रेडियल वेस्कुलर बंडल्स वहाँ पे प्रेजेंट होते हैं और वहाँ पे जो है प्रोटोजाइलम भी देखने को मिलेगा। ये मे बी डाई आर्च या फिर ट्राई आर्च या फिर पॉली आर्च टाइप्स के होते हैं। जो रूट्स होते हैं वो सेकेंडरी ग्रोथ को शो करते हैं, तो बोथ यहाँ पे एक्स्ट्रा स्टीलर या फिर स्टीलर टाइप्स देखने को मिलेंगे। जो कोलाइडर रूट्स होते हैं और जो माइकोराइजल रूट्स होते हैं वहाँ पे जो एल्गल जोन्स होता है वो प्रेजेंट्स होता है, तो यानी कि वहाँ पे एल्गी और बैक्टीरिया जो मिडिल कॉर्टेक्स होता है प्रेजेंस होता है माइकोराइजस में। अगर हम इसके रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर्स की बात करें तो जिसका रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है gymnosperm का वो एक वेल ऑर्गेनाइज्ड कोन्स या फिर फ्लावर्स है और यहाँ पे स्ट्रोबिल्स जो है वो यूजुअली यूनिसेक्सुअल आइदर मेल या फिर फीमेल्स होते हैं और यहाँ पे जो पेरियंथ होते हैं वो अब्सेंट होते हैं। यहाँ पे मच वेरिएशन देखने को मिलता है इनके पोजीशन में, मैच्योरिटी में और एग्रीगेट में। और एक वेल ऑर्गेनाइज्ड कॉम्पैक्ट कोन जो होता है वहाँ पे आइदर जो मेल होता है वो माइक्रोफाइलस कहलाता है और जो फीमेल है वो मेगाफाइलस कहलाता है और ये स्पाइरली अरेंज होते हैं सेंट्रल एक्सिस पे प्लांट के। जो मेल कोन होता है साइकस का वो बिगेस्ट है इन प्लांट किंगडम में और जो फीमेल कोन्स है वो लॉन्ग लास्टिंग स्ट्रक्चर्स को शो करता है। ये कुछ ईयर के लिए नॉर्मली सर्वाइव कर जाता है, जबकि जो मेल कोन होता है ये यूजुअली शॉर्ट लाइफ्ड होता है और स्मॉलर होते हैं।
इसके जो प्लांट होते हैं वो हेट्रोस्पोरस टाइप्स के होते हैं। जो मेल और फीमेल्स गैमेटोफाइट्स होते हैं उसमें बहुत ही ज़्यादा वेरिएशन देखने को मिलता है, साथ में ये इंडोस्पोरिक होता है। हेट्रोस्पोरस यानी कि यहाँ पे जो सीड का प्रोडक्शन होगा वो मार्फोलॉजिकली क्या होंगे, डिफरेंट होंगे। जो फीमेल गैमेटोफाइट्स हैं यहाँ पे वहाँ जो है एट से, टू से एट आर्चिगोनियल सेल्स देखने को मिलेंगे, जबकि जो नेक कैनाल सेल्स होते हैं वो अब्सेंट होते हैं, नहीं पाए जाते हैं। जो मेल कोन्स होते हैं वो सिंगल बर्न करते हैं एपेक्स ऑफ the stem पे या फिर क्लस्टर ऑफ लॉन्ग सूट पे। माइक्रोस्पोरेंजिया जो होते हैं वो बर्न होते हैं लोअर साइड माइक्रोस्पोरोफाइलस में। माइक्रोस्पोर या फिर जो पॉलन ग्रेन होता है are the first cell of male gametophyte. Generally ये क्या होता है, थिक होता है, सर्कुलर होता है और यहाँ पे सेल वाल देखने को मिलता है एक्जाइन और इंटाइन का। जो ओव्यूल्स होता है वो नेकेड होता है और ये बर्न होता है मेगा स्पोरोफाइलस पे, जो कि स्पाइरली अरेंज्ड होता है सेंट्रल एक्सिस से, और जो ओव्यूल्स होता है वो सेसाइल होता है और ऑर्थोट्रॉपस होता है। इंडोस्पर्म जो होता है वो डेवलप होता है बिफोर आफ्टर बिफोर फर्टिलाइजेशन, और जो फीमेल गैमेटोफाइट है वो कंसिस्ट करता है एक well develop haploid vegetative tissue of endosperm, और यहाँ पे कोई भी डबल फर्टिलाइजेशन देखने को नहीं मिलता है या फिर ट्रिपल फ्यूजन जो है नहीं देखने को। अगर हम यहाँ पे एम्ब्रियो डेवलपमेंट की बात करें तो डेवलपमेंट है एम्ब्रियो का, या फिर एम्ब्रियो जो है वो फॉर्म करता है जाइगोट, उसे हम लोग ऊस्पोर भी कहते हैं। ये मेराब्लास्टिक होता है, इंडोस्पोरिक टाइप्स का होता है। एम्ब्रियोजेनेसिस जो होता है वो इंक्लूड्स होता है development of pre embryo, then उसके बाद एम्ब्रियो जो है एक प्रॉपर स्टेज में डेवलपमेंट के जाता है, जिसकी वजह से सीड का फॉर्मेशन होता है फर्टिलाइजेशन के बाद, और ये इनलार्जमेंट होता है ओव्यूल्स में। यहाँ पे कोई भी ओवरी जो है gymnosperm में नहीं प्रेजेंट होते हैं, तो यहाँ पे जो फ्रूट ऑर्गन्स होंगे वो प्रेजेंट होंगे और ऐसे कोई ऑर्गन जो है वो नहीं पाए जाएंगे ओवरी के। नेकेड ओव्यूल्स होते हैं यहाँ पे, डेवलप होते हैं इंटू सीड और इनर टू लेयर्स प्रेजेंट होते हैं, इंटीग्मेंट और आउटर इनर सीड कोट जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं। अगर अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन्स की बात करें तो ये हेट्रोमॉर्फिक या फिर हेट्रोलॉगस होते हैं gymnosperm. यहाँ पे स्पोरोफाइट स्टेजेस जो होते हैं वो मोर डोमिनेंट होते हैं और ये इंडिपेंडेंट होते हैं, जबकि जो गैमेटोफाइट स्टेज होता है ये डिपेंडेंट होता है स्पोरोफाइट स्ट्रक्चर्स पे। आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया तो हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.